So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Paytm के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो इसे 197 कम्युनिकेशन एलटीडी के नाम से भी अब जाना जाता है। और देखा जाए तो Paytm एलटीडी में जैसे ये मार्केट में लिस्टेड हुआ था, उसके बाद कंटिन्यूसली इसमें गिरावट हमें देखने को मिली। तो गिरावट के कारण कई लोगों को नुकसान हुआ था, बट किसी पर्टिकुलर लेवल पे इसे सपोर्ट लेना ही था। तो इसका जो सपोर्ट लेवल है हमने फाइंड किया था और मैंने आपको बोला भी था गाइस कि इस पर आप अगर ख़रीदारी करते हो तो तगड़े रिटर्न आप गेन कर सकते हो। तो जिन्होंने भी जो हमारे दिए गए लेवल्स पे ख़रीदा होगा उनके तगड़े रिटर्न यहाँ पर बने होंगे। तो गाइज़ अभी भी आप लेट नहीं हुए हो। मैंने कल भी एक लेवल दिया था, उस पर अगर आप बाय किए होते तो आज भी रिटर्न में ही थे, और परसों भी मैंने बोला था और बिल्कुल रिटर्न में रहते, क्योंकि कुछ पैटर्न्स ही इसमें ऐसे बनते हुए नज़र आ रहे थे। तो गाइस Paytm एलटीडी अगर देखा जाए तो कुछ सपोर्ट लेवल्स इसमें यहाँ पर मिल रहे हैं, और उन सपोर्ट लेवल्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो बिल्कुल जहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ था ये वहीं पे जाने की फिर से कोशिश कर रहा है। तो क्या लेवल्स हैं उन्हें हम डिस्कस करेंगे। और गाइस अगर देखा जाए मार्केट कैप के हिसाब से तो मार्केट कैप के हिसाब से आज तक का सबसे सही स्टॉक था Paytm, Paytm Ltd IPO के इतिहास में सबसे सही था और सबसे बड़ा था। और अगर देखा जाए तो पचास हज़ार इसके मार्केट कैप में से गोन मतलब गायब हो गए थे। सीधा जैसे ये नीचे गिरा तो मार्केट कैप में से सीधा पचास हज़ार चले गए थे। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में अभी भी बढ़त हमें देखने को मिल रही है। तो गाइस क्या कुछ चार्ट में होने वाला है, तो चार्ट को अगर आप समझ गए, आज के दिन का भी मैं बताने वाला हूँ और मैं बताने वाला हूँ एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से पिछले कुछ तीन या चार दिनों में क्या कुछ हो सकता है उसके बारे में हम प्रेडिक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो गाइस Paytm एलटीडी के बारे में वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं Paytm एलटीडी के बारे में। 197 कम्युनिकेशन एलटीडी के नाम से आप इसे जानते हैं। और देखा जाए तो स्टॉक में आप देख सकते हो सत्रह सौ छियासी पॉइंट पैंसठ पे इसका करंट प्राइस चल रहा है। और वही अगर देखा जाए कितना स्टॉक बढ़ा है, चौंतीस रुपये बीस पैसे तक स्टॉक में यहाँ पर बढ़त है। और साथ ही अगर देखा जाए one point ninety five percent तक स्टॉक यहाँ पर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है गाइस। और देखा जाए अब चलते हैं सीधा स्टॉक यहाँ पर चार्ट पे, तो पहले हम डिस्कस करेंगे वन हॉल चार्ट फ्रेम पर क्या कुछ हमें लेवल्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो वन हॉल चार्ट फ्रेम पर अगर देखा जाए तो इस लेवल पे इसने सपोर्ट लिया था और इस लेवल के मैंने यहाँ पर बोला था बाय करने के लिए। यहाँ पर मैंने बोला था बाय करने के लिए क्योंकि यहाँ पर अगर मैं यहाँ से बाहर कुछ कुछ पैटर्न बताऊँ तो कुछ इस तरीके का पैटर्न यहाँ पर बना था। तो मैंने बोला था कि अगर यहाँ से ऊपर जाता है तो आपको बाय की ओर जाना है। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देख सको तो यहाँ पर मैं जूम कर लेता हूँ ए वाला लेवल। तो इस लेवल पे मैंने बोला था कि यहाँ पर अगर एक कैंडल भी ऊपर की ओर जाती है तो आपको बाय करना चाहिए और एक कैंडल बिल्कुल ऊपर गई और यहीं पे मैंने बोला था बाय करने के लिए। तो जिन भी लोगों ने इस लेवल पे बाय किया होगा उनने अच्छे रिटर्न इसमें कमाए होंगे, क्योंकि यहाँ से सीधा हमें लग रहा था कि हाँ स्टॉक में अब हैवी बाइंग आ गई है। और उसके बाद गाइस यहाँ पर अगर बात की जाए टारगेट्स की, अगर मैं बात करूँ तो टारगेट्स हमारा क्लियरली यही है 1955 का, यहीं से गिरना स्टार्ट हुआ था और इसे भी अगर ब्रेक करता है तो काफ़ी तगड़े रिटर्न ये गेन कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर सीधा यहाँ से कुछ इस तरीके के पैटर्न हमें बनते हुए नज़र आ सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर क्लियरली यहाँ पर बाइंग का अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है। बट गाइस अगर यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ से भी आप क्या कुछ लेवल्स हैं, इन लेवल्स को अगर आप देखो तो ये लेवल्स काफ़ी तगड़े हैं। कैसे? तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, स्टॉक ने सेकेंड बार यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर थर्ड टाइम सपोर्ट लिया और यहाँ पर ये फिर से नीचे की ओर आ सकता है सपोर्ट लेने के लिए। तो गाइस यहाँ पर ये चीज़ें क्लियरली आपको पता चल जाएंगी अगर आपने कई बार चार्ट एनालिसिस देखे होंगे, कुछ इस तरीके के सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा है और कुछ इसी तरीके से ऊपर जाने की भी कोशिश करेगा और 1955 का जो target है वो इसी तरह से अचीव करेगा गाइस, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ। यहाँ पर आज भले ही बढ़त है बट मार्केट डाउन है तो ये बिल्कुल डाउन आने की कोशिश करेगा और जैसे ही ये डाउन आता है आपको इसमें ख़रीदारी कर लेना चाहिए, क्योंकि इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको इसमें नहीं मिलने वाली और 1955 का target आपको अचीव होता हुआ नज़र आ जाएगा। और गाइस वही अगर देखा जाए तो पाँच दिन में स्टॉक एक सौ इकसठ रुपये गिर गया है और बढ़त भी इसमें देखने को मिली हमें कल। और देखा जाए गाइस तो आज क्या कुछ स्टॉक में हो रहा है तो सत्रह सौ छाछठ रुपये सत्तर पैसे पर स्टॉक ओपन हुआ था और स्टॉक ने हाई लगाया था यहाँ पर एक हज़ार आठ सौ तिहत्तर रुपये सत्तर पैसे का। और गाइस वही अगर बात करें लो की तो स्टॉक ने लो कितना लगाया है तो एक हज़ार सात सौ ग्यारह रुपये दस पैसे का स्टॉक ने लो भी लगाया है। और साथ ही गाइस अब बात करें अगर मार्केट कैप की तो मार्केट कैप के हिसाब से बिल्कुल ये लार्ज कैप स्टॉक है और 1.16 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप भी स्टॉक का देखने को हमें मिल रहा है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए 52 वीक्स का हाई और 52 वीक्स के लो की अगर बात कर लें तो हाई की अगर मैं बात करूँ तो बावन वीक का जो हाई है वो उन्नीस सौ पचपन रुपये का है और जो लो है बारह सौ इकहत्तर रुपये का दिख जाएगा। तो 1955 का target ही हमारा रहना चाहिए और target हम इसे रख सकते हैं। उन्नीस जो हाई था उसे ही हम target रखना चाहिए। और जैसे ही ये नीचे गिरा था तो बारह सौ इकहत्तर तक ये नीचे की ओर गिर गया था। तो वही गाइस अब बढ़ते हैं आगे, तो resistance level support level discuss करते हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर अगर देखो अठारह सौ सत्तावन रुपये बत्तीस पैसे के आसपास का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर देखने को आपको मिल रहा है। और सेकंड रेजिस्टेंस लेवल की अगर मैं बात करूँ तो वो है उन्नीस सौ बासठ रुपये अठारह पैसे का। तो गाइस वही गाइस अगर बात करें यहाँ पर थर्ड रेजिस्टेंस लेवल की, दो हज़ार एक सौ उनचालीस रुपये सैंतीस पैसे के आसपास का थर्ड रेजिस्टेंस लेवल भी दिख जाएगा। वही गाइस अगर बात करें सपोर्ट लेवल्स की, सपोर्ट लेवल को अगर देखा जाए पंद्रह सौ पिचहत्तर रुपये सत्ताईस पैसे के आसपास का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है। सेकंड सपोर्ट लेवल अगर देखा जाए तेरह सौ अट्ठानवे रुपये ज़ीरो आठ पैसे के आसपास का दिख जाएगा। वही गाइस अब बात करें अगर थर्ड सपोर्ट लेवल की तो वो है बारह सौ तिरानवे रुपये बाईस पैसे के आसपास का दिख जाएगा। वही गाइस अब बात करते हैं यहाँ पर क्या कुछ कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से कहा जा रहा है। सॉरी यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस देख लेते हैं फिर वो देखेंगे। तो पंद्रह पॉइंट उनचालीस का प्राइस परफॉर्मेंस यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यह भी पॉजिटिव है, बिल्कुल आप भी इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। और ट्रेड वैल्यू अगर देखी जाए तो इम्पोर्टेंट है, पिचासी लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू आज ही के दिन का है। यस्टरडे काफ़ी तगड़ा ट्रेड वैल्यू रहा है दो करोड़ के समथिंग का, और 59 करोड़ के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन वीक का एवरेज अगर देखा जाए टू करोड़ के समथिंग की ट्रेड वैल्यू है, 65 लाख के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। तो लोगों ने जब ये स्टॉक गिरा था तो खरीदने की कोई कसर छोड़ी नहीं है। बात करें अगर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से 80% के आसपास की स्टॉक में बाइंग हमें देखने को मिल रही है गाइस, और 17% की सेलिंग है और 3% की होल्डिंग है। तो बिल्कुल यहाँ पर लोगों का ओपिनियन है, 80% लोग कह रहे हैं बाय करने के लिए और कह रहे हैं 17% लोग सेल करने के लिए, होल्ड करने के लिए 3% लोग। तो नीचे के लेवल्स पे खरीदा है तो होल्ड करो, अगर नहीं खरीदा है तो वेट करो। सो गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.